integration of sec square x को sec square x dx see if I can write sec square x as a 1 over cos square x into 1 over sin square x dx see यहाँ पर ही square का form है अब यह तरह सा यह tricky problem होगा हमें इसमें तरह सा कुछ ना कुछ आदिंग डिवाइड करके इसका अंसर फाइं करना होगा अदरवाइस में इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं just because इसका कोई direct हमारा पास integration का कोई formula ही नहीं है so यहाँ पर अगर मैं इसको step से करूँ कि मैंने 4 का divide then 4 का multiply किया so what happened here see 2 sin x cos x to the power 2 इसको मैंसे लिख सकते हैं just because यहाँ से 4 हो गया then हमारा sin x cos x जो मैं चाहिए था हमारा step से मैंने इसको लिख लिया 4 1 over sin 2 x to the power sin 2 x नहीं से हो जाएगा 2 the power 2 है उसको हमने identity उतार लिया अब देखिए sin 2 x को हमने यह किया यहाँ से 1 over sin 2 x को क्या लिख सकते है cos cos 2 x लिख सकते है so यहाँ से हमको मिल जाएगा cos 2 x dx ट्वाइस हमने कर दिया इसका एंगल तो एंगल को ट्वाइस का कि हमने इसको स्केरिंग का into किया सो हमने इसको step से लिखा अब हमारे पास इसका direct formula होता है cos 2 x का हमारा होता है minus cot x तो यहाँ पर हमारे पास twice है एंगल it means हम twice के form में कर देंगे so 4 minus cot 2 x over 2 just because angle के हमारे जो variable है उसके साथ में 2 as a coefficient है तो हमने coefficient को नीचे कर देते हैं इस में integration में then plus c किया so it will be cancelled here with 2 so finally you will get your answer minus 2 cot 2 x plus c it is your final answer